हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर PS Tiwari, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, वीडियो बनाने के पहले मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ। मेरा एक और चैनल है जिसका नाम है doctor PS Tiwari shorts, इसको भी लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों, आज का टॉपिक है हमारा Esophagitis. Esophagitis क्या होता है, इसका जो है साइन एंड Symptoms क्या है, इसका होम्योपैथी में ट्रीटमेंट क्या है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, इसोफेगस माने जो हमारी खाने की नली है, इसोफेगस इसको बोलते हैं। इसमें जब सूजन हो जाती है किसी भी कारण से, तो जब सूजन हो जाती है तो उसको बोलते हैं Esophagitis. इसके होने के ढेर सारे कारण हैं, जैसे एसिडिटी किसी को बहुत दिन से परेशान कर रही है तो उनको होने का चांस रहता है। किसी को गार्ड की प्रॉब्लम है जिसमें खाना जो है मुंह में आ जाता है, मुंह तक आ जाता है कभी कभी, उनको ही प्रॉब्लम होती है। या तो ज़्यादा अल्कोहल पीते हैं उनको ही प्रॉब्लम होती है। या तो सीडेंट्री लाइफ, घर में बैठे रहते हैं, कुछ काम धाम नहीं करना चाहते हैं, उनको भी ये हो सकता है। आउटसाइड फूड, बाहर का खाना खाने से भी ये हो सकता है। ये तो हो गया आपका किस कारण से होता है, ये मेजर फैक्टर है। इसके अलावा ढेर सारे कारण हैं, कोई इन्फेक्शन हो गया उससे भी होता है। तो ये आपका इतने कारणों से आपको Esophagitis हो सकता है। चलते हैं इसकी Symptoms क्या हैं, आपको कैसे मालूम पड़ेगा कि हमको Esophagitis है। तो इसका जो पहला सिम्टम है ब्लोटिंग। जब आप खाएंगे इसोफेगस में से रुकता हुआ पेट में जाएगा, माने पूरा पेट में नहीं जाएगा, जितना खाना स्टमक को चाहिए उतना नहीं मिल रहा है, तो उससे क्या होगा, पेट में ब्लोटिंग होगी। आप गैस की दवाई करेंगे, लेकिन ये आपको नहीं समझ में आएगा कि हमारा इसोफेगस में सूजन है, इससे भी ब्लोटिंग होती है। बेल्चिंग, हमेशा ढकार आता रहेगा और ढकार आता रहेगा। वाटर ब्रश, मुँह में पानी आता रहेगा। और जो है सेंसेशन ऑफ अनसोलिंग फूड, आप जब कोई चीज़ खाना खाते हैं तो आपको मालूम पड़ता है कि जो है खाना हमारे यहाँ से यहाँ तक जा रहा है। क्यों? क्योंकि जब इसोफेगस में सूजन हो गया है तो कुछ खाना रुकेगा, कुछ खाना जाएगा, ये आपको फीलिंग हो जाएगा कि यहाँ पर कुछ गड़बड़ है। तो ये हो गया आपका इसोफेगस का साइन एंड सिम्टम। अब आपको जो है मैं कुछ होम्योपैथिक दवाई बताने जा रहा हूँ, जो कि अगर सिम्टम मैच करता है तो आप जो है सिम्टम मैच के अनुसार दवाई लेंगे तो आपका Esophagitis, आपका जो है जो खाद्य नली में सूजन आ गई है, ये आपकी जड़ से ठीक हो जाएगी, बशर्ते कि सिम्टम मैच करे और आप दवाई परहेज से टाइम से करते रहें। दोस्तों, इसकी पहली दवाई का नाम है आर्सेनिक एल्बम। आर्सेनिक एल्बम 30 आपको जो है हर एक Esophagitis केस में लेनी है, क्योंकि यह जो है सूजन कम करती है, इन्फ्लामेशन कम करती है। तो 2 बूंद सुबह शाम लगातार डायरेक्ट जीभ पर कम से कम 1 महीना तक ले लीजिए, आपको जो है Esophagitis की प्रॉब्लम धीरे धीरे ठीक होती जाएगी। लेकिन इसके साथ में कुछ और Symptoms है तो जिसको हम आगे बताने जा रहा हूँ।
दोस्तों, दूसरी दवाई का नाम है लाइकोपोडियम। लाइकोपोडियम हम ऐसे Esophagitis के केस में देते हैं जिनका Esophagitis पुराना हो गया है, क्रॉनिक हो गया है। एक्यूट में ये दवाई नहीं दिया जाता है। अगर पुराना हो गया है और वाटर ब्रश, मुंह में पानी आ जाता है, एसिडिटी बनी रहती है और प्रॉब्लम्स ज़्यादातर शाम को बढ़ती है, प्रॉब्लम्स एग्रेवेटेड एट 4 PM। और उसके बाद में गले में दर्द होता है, हम जब कुछ खाते हैं या निगलते हैं तो गले में दर्द होता है। तो ऐसे केस में लाइकोपोडियम 200 पावर में सप्ताह में 2 बार लगातार कम से कम 1 महीना दीजिए, आपको आराम होता जाएगा। लेकिन लाइकोपोडियम तभी काम करेगी जब आपकी ये प्रॉब्लम क्रॉनिक हो गई है, 1.5 साल, 2 साल, 3 साल से आपको Esophagitis है, आपने इग्नोर किया है, दवाई नहीं किया है, तो वैसे केस में लाइकोपोडियम लीजिए। लाइकोपोडियम 200 सप्ताह में 2 बार लगातार लीजिए, आपका कितना पुराना से पुराना Esophagitis रहेगा वो ठीक हो जाएगा। दोस्तों, अगली दवाई के नाम है कास्टिकम। कास्टिकम ऐसे केस में देते हैं जिसमें खाना जो है हम खाते हैं, खाना जो है इसोफेगस में चिपक जाता है, चाहे पानी पी ले तब भी नहीं जाएगा, आपको फीलिंग रहेगा कि हमारे गले में यहाँ पर कुछ चिपका हुआ है। तो कास्टिकम ऐसे केस में देते हैं जिसमें खाना चिपक जाता है, खाना अंदर नहीं जाता है, आवाज़ भारी हो जाती है। तो ऐसे केस में कास्टिकम 200 एक दिन छोड़कर एक दिन लगातार कम से कम 1 महीना लीजिए, तो जो अब आपका जो खाना चिपक जाता है Esophagitis केस में, आवाज़ भारी हो जाती है, ये आपकी प्रॉब्लम जड़ से ठीक हो जाएगी। दोस्तों, अगली दवाई का नाम है अलुमिना। अलुमिना 30। हम अलुमिना 30 ऐसे केस में देते हैं जब खाना गले में अटक जाता है, खाना खा रहे हैं गले में अटक गया, तो उसके बाद क्या हुआ, हम पानी पिए तो पानी पीने के बाद में खाना अंदर चला गया। एग्जैक्ट यही सिम्टम अगर है तो अलुमिना 30 2-2 बूंद करके दिन में 3 बार लगातार 1 महीना लीजिए, तो आपका खाना जो है गले में जो अटक जाता है और पानी पीने के बाद में ठीक हो जाता है, यह आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। बशर्ते कि एग्जैक्ट यही सिम्टम मिले कि खाना गले में अटक जाता है और पानी पीने से ठीक हो जाता है। दोस्तों, अगली दवाई का नाम है कार्बोवेज। कार्बोवेज ऐसे केस में देते हैं जिसमें ब्लोटिंग हो जाती है, खाना खाए कि पेट जो है ढोल की तरह फूल गया, ब्लोटिंग हो गया, तो ऐसे केस में कार्बोवेज 3x power में 2-2 गोली दिन में 3 बार लगातार महीनों तक लीजिए, तो आपका जो है ब्लोटिंग भी ठीक हो जाएगा। और उसके साथ में अगर सिम्टम आपका Esophagitis है, Esophagitis केस में खाना खाने के बाद में तुरंत ब्लोटिंग होती है, तो यह आपकी प्रॉब्लम जड़ से ठीक हो जाएगी। दोस्तों, अगली दवाई का नाम है बैप्टिसिया। बैप्टिसिया हम ऐसे केस में देते हैं कि जिसमें can swallow liquid only, खाली लिक्विड हम पी सकते हैं, सॉलिड आपको जा ही नहीं पाएगा। सॉलिड खाने के लिए पूरा मेहनत करना पड़ेगा, लेकिन अगर आप लिक्विड खाते हैं तो लिक्विड बड़े आराम से स्टमक तक पहुंच जाएगा। तो ऐसे केस में बैप्टिसिया 30 पावर में 2-2 बूंद करके दिन में 3 बार लगातार लीजिए, आपकी प्रॉब्लम हमेशा के लिए सॉल्व हो जाएगी। तो दोस्तों, आज मैंने आपको Esophagitis के कुछ सिम्टम और कुछ होम्योपैथिक दवाई बताया। अगर आपको ट्रीटमेंट लेना है तो हमको व्हाट्सएप मैसेज करके अपना अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। आशा आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया होगा। इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिए। तब तक मिलते हैं आपसे अगले ऐसे किसी वीडियो में। नमस्कार।